Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन 17 एंड 18 और ये दोनों क्वेश्चन जो है CHS entrance में पूछा हुआ है 2019 में। चलिए ध्यान दीजिएगा, a plus b plus c बराबर दिया है 15 and a square plus b square plus c square is equal to 83 and then the value of a cube plus b cube plus c cube minus three a b c is, तो इसमें से कौन सा वैल्यू होगा इतने का। अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको एक बेसिक फॉर्मूला याद होना चाहिए। वो क्या है? वो है आपका a cube plus b cube plus c cube minus three a b c is equal to a plus b plus c in bracket a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. Okay, तो ये फॉर्मूला है आपका, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना आएगा। ओके, तो यहाँ पर वैल्यू तो रख सकते हैं हमें, देखिए a plus b plus c की वैल्यू तो यहाँ पर पता है हमें, है ना, और a square plus b square plus c square का भी पता है 83 है, लेकिन इसमें यहाँ तो लिखा है a square plus b square plus c square, यहाँ रख सकते हैं 83, लेकिन यहाँ पर क्या होगा ये हमें नहीं पता। तो हमें जो यहाँ पर लिखी हुई क्वांटिटी है इसको हमें चेंज करना पड़ेगा और इसको हमें इन दोनों के फॉर्म में लिखना पड़ेगा, मतलब a square plus b square plus c square के और a plus b plus c के फॉर्म में। तो कैसे लिखेंगे इसको, यही आपको सोचना है। तो यहाँ पे हो जाएगा a plus b plus c और यहाँ ब्रैकेट में है आपका a square plus b square plus c square, इसमें माइनस कॉमन ले लीजिए। यदि माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ पर ऐसे ये यहाँ पर लगा दीजिए बिग ब्रैकेट, और यहाँ पे माइनस कॉमन लेंगे तो मिलेगा आपको minus a b plus b c plus c a, right. और उसके बाद जो है a plus b plus c, और यहाँ से आप क्या करिएगा, ये तो वही रहेगा a square plus b square plus c square minus, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सभी में, मतलब और टू से डिवाइड कर देना होगा, ठीक है। मीन्स आप लिख सकते हैं इसको two a b plus two b c plus two c a whole upon two, और ये पूरा ब्रैकेट में क्लोज रहेगा, ठीक है। इतना कर सकते हैं। अब इसके बाद a plus b plus c, और इसकी वैल्यू पता हमें है और इसको चेंज करना पड़ेगा, तो ध्यान दीजिएगा a square plus b square plus c square minus, इसकी वैल्यू जो है होती है two a b plus two a two b c plus two c a, इसको हम लिख सकते हैं इतना a plus b plus c का होल स्क्वायर, इसमें से माइनस कर देंगे ब्रैकेट में a square plus b square plus c square. यदि ऐसा करते हैं तो इतना मिल जाएगा, और आप इसको सॉल्व करके देख सकते हैं कि बिल्कुल इतना आता है। अब यहाँ पर सबकी वैल्यूज रख देंगे तो हमारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब सबकी वैल्यूज पुट करते हैं तो a plus b plus c कितना है, 15 आपका है, लिख देंगे 15, और इन ब्रैकेट देखिए इसकी वैल्यू दिया हुआ है यहाँ पर 83, लिख लेंगे 83, माइनस यहाँ पर देखिए ब्रैकेट के अंदर a plus b plus c का होल स्क्वायर है, मतलब फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे, माइनस इन इसका सम है मतलब एटी थ्री है यहाँ पे, होल अपान टू। अब इसी को सॉल्व करना है तो यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टीन मल्टीप्लाइड बाई ये पूरा कंप्लीट ब्रैकेट में, तो एटी थ्री माइनस फिफ्टीन का स्क्वायर होता है two hundred twenty five minus eighty three whole upon two. अब इसको सॉल्व करता हूँ मैं यहाँ पर इधर, तो मिल जाएगा आपको फिफ्टीन इंटू यहाँ पे हो जाएगा एटी थ्री, ब्रैकेट रहेगा एटी थ्री माइनस, यहाँ पे माइनस करिए टू ट्वेंटी फाइव में से एटी थ्री, तो यहाँ फाइव में से थ्री जाएगा टू मिलेगा, एंड यहाँ हो गया टू में से एट नहीं जा पाएगा तो ट्वेल्व में से एट जाएगा फोर, और यहाँ पे टू वन बचा, इस वन फोर्टी टू अपान टू हो जाएगा यहाँ पे। अब यहाँ से हो जाएगा टू से तो टू सेवन जा और टू टू सेवन जा और टू वन जा, सॉरी यहाँ पे यहाँ पे होगा टू वन जा टू, सेवेंटी वन आ गया। सेवेंटी वन माइनस करेंगे एटी थ्री में से तो मिलेगा हमें फिफ्टीन मल्टीप्लाइड बाई, जब माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा seventy one nine and three twelve मिल जाएगा। तो फिफ्टीन ट्वेल्व से कितना होता है, ये होता है वन हंड्रेड एट्टी, और वन हंड्रेड एट्टी आपका ऑप्शन करेक्ट है, मतलब कि ऑप्शन टू वाला जो है करेक्ट है। तो ध्यान दीजिए ये सब आपको जानना पड़ेगा और इसको एकदम रट लीजिए, इसको याद कर लीजिए ये फॉर्मूला, और इसी फॉर्मूले पे बेस्ट ये क्वेश्चन है। ओके, चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। यहाँ पर क्वेश्चन बोला क्या है कि if x to the power four plus x cube plus eight x square plus a x plus b is divisible by x square plus one, then the value of a and b is. मतलब कि कह रहा है कि ये जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है, ये जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है, ये जो है एग्जैक्टली डिविजिबल है किससे, एक्स स्क्वायर प्लस वन से। तो इसका मतलब ये हुआ कि यदि हम एक्स स्क्वायर प्लस वन से इसको डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। मतलब कि यदि हम एक्स स्क्वायर प्लस वन यहाँ लिख लें और यहाँ पर लिख लेते हैं x to the power four plus x cube plus eight x square plus a x plus b, तो ये जो है एग्जैक्टली इसको डिवाइड कर देगा। तो चलिए इसको ले जाते हैं, कितने बार ले जाएंगे, डिवाइड करते हैं तो एक्स स्क्वायर है यहाँ पर, तो यहाँ पर लाना पड़ेगा एक्स स्क्वायर फोर, तो हमें ले जाना पड़ेगा पहले एक्स स्क्वायर से, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे इस दोनों में और यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ मिलेगा x to the power four और प्लस एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो मिलेगा हमें प्लस एक्स स्क्वायर ही, और यहाँ हो जाएगा माइनस माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर है और ये एक्स क्यूब है तो कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा। एक्स स्क्वायर को हमें यहाँ से करना है तो एक्स क्यूब को ऐसे उतार लेंगे, और देखिए ये वाला इन इन दोनों को सॉल्व करिए एक साथ तो मिलेगा आपको प्लस, प्लस में मिल जाएगा सेवन एक्स स्क्वायर, राइट। और उसके बाद आप इसमें ले जाएंगे तो कितने से ले जाएंगे, एक्स स्क्वायर यहाँ पर है और यह एक्स क्यूब है तो हम ले जाएंगे प्लस एक्स से, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा हमें एक्स क्यूब फिर प्लस, और एक्स से ले जाएंगे वन में तो मिलेगा हमें एक्स, और फिर जा नहीं पाएगा तो वो अब यहाँ से जाएगा इन दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा, मतलब माइनस माइनस, तो अब इन दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर उतार लेना चाहिए ए एक्स, तो हम सॉल्व कर लेंगे इससे ए एक्स से, तो यहाँ पर ये कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर सेवन एक्स स्क्वायर हम उतारेंगे ऐसे ही। फिर यहाँ पर ए एक्स और एक्स साथ में लिखेंगे, मतलब कि प्लस, यहाँ पर ए एक्स पहले लिखते हैं और माइनस एक्स बाद, माइनस एक्स बाद में लिख लेते हैं, और प्लस बी, प्लस बी भी उतार लेते हैं यहाँ पर। तो अब यहाँ पर कितनी बार ले जाएंगे, तो वन बार ले जाना पड़ेगा इसमें, प्लस वन, तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे इस एक्स स्क्वायर प्लस वन में तो मिलेगा आपको एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस करेंगे तो माइनस, अच्छा यहाँ सेवन से ले जाना, सॉरी सेवन से ले जाना चाहिए था, तो सेवन से ले जाएंगे तो seven x square plus seven मिलेगा, ठीक है, राइट। अब यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये माइनस माइनस हो जाएगा और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पर जो भी है ना, जो भी है उसको यहाँ लिख दीजिए यहाँ पर, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, देखिए ये दोनों को एक साथ रखिए तो a minus one in bracket x, इसको हमने लिख दिया इस तरीके से, फिर प्लस बी भी है, प्लस बी है, और फिर यहाँ पे देखिए माइनस सेवन है। अब ये जो है रिमाइंडर आया है, ठीक है, ये रिमाइंडर है नीचे आएगा ही ना, तो ये जो रिमाइंडर है वो क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एग्जैक्टली डिवाइड करता है ना, तो ये जीरो कब होगा, ये जीरो तब होगा जब a माइनस वन बराबर जीरो हो और b माइनस सेवन बराबर भी जीरो हो, मतलब ये भी जीरो हो जाए और x का जो कोफिशिएंट है ये, ये भी जीरो हो जाए। तो यदि a माइनस वन बराबर जीरो होगा तो a बराबर मिलेगा वन, ठीक है, और यदि b माइनस सेवन बराबर जीरो होगा तो मिलेगा b बराबर सेवन, मीन्स वन और seven, these are the values of a and b। तो यहाँ पर ऑप्शन जो है फर्स्ट वाला करेक्ट है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर क्या किया गया है। आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैंने रिमाइंडर निकाला है सबको ऐड करके यहाँ पर, तब आया है ऐसे, ठीक है। तो अब इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। Thank you so much for watching, bye.